नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि अभी एक विषय जो हमारे सामने सबसे ज़्यादा चर्चा में आ रहा है, बाल विवाह, और इसको रोकने के लिए भारत में क्या-क्या कानून है इसको हम देखेंगे। और ये विषय जो है वो चर्चा में क्यों आया, क्योंकि असम के अंदर क्रैकडाउन यानी कि बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया Child Marriage के अंदर, मतलब वो बाल विवाह के अंदर मौजूद थे। वो एक तरीके से समझिए जब बाल विवाह हो रहे थे उनको वहाँ पर सूचना देनी चाहिए थी पुलिस को, लेकिन उन्होंने सूचना ना देकर वहाँ पर बाल विवाह को सपोर्ट करते हुए दिखे, इसलिए उनको गिरफ्तार किया गया। और जब इन लोगों को गिरफ्तार किया गया, इनको बचाने के लिए जो इनके घर की महिलाएं हैं वो सड़कों पर उतर आई। एक तरीके से देखा जाए तो उन्होंने Child Marriage को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि Child Marriage को लेकर भारत में क्या-क्या कानून बनाए गए हैं, जो भी पर्सनल लॉ हैं, हर एक धर्म के अपने-अपने जो पर्सनल लॉ हैं, और जो वहाँ पर उन पर्सनल लॉ में क्या-क्या बातें बोली गई हैं Child Marriage को लेकर, वो कितना सपोर्ट करते हैं, और भारत में क्या कानून बनने जा रहा है इस बाल विवाह को रोकने के लिए, या ऑलरेडी क्या-क्या कानून है, तो इन तमाम बातों को हम देखने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, पिछले कुछ दिनों में असम के अंदर क्या हुआ, बाल विवाह के खिलाफ एक अभियान में 2000 से भी अधिक जो है वो पुरुषों को गिरफ्तार किया गया। कहीं आंकड़ा आपको 1800 भी मिलेगा, लगभग लगभग 2000 के नज़दीक आपको दिखेगा। तो इनको बचाने के लिए या फिर ये जो गिरफ्तारी हुई इसके विरोध में जो महिलाएं हैं वो सड़कों पे उतर के आ गई। अब आप देखिए पिछले कुछ 7 सालों में जो बाल विवाह में जो लोग थे उनके साथ उन सबको गिरफ्तार यहाँ पर किया गया। और जो ये गिरफ्तारी है उसमें ज़्यादातर फोकस जो किया गया वो मुल्ला हो गए, काजी हो गए, पुजारी हो गए, इन पे ज़्यादा मेन फोकस किया जा रहा है। और जब ये गिरफ्तारी हो रही है तो एक बहस बढ़ती जा रही है। बहस मुस्लिम महिलाओं की जो शादी है उनकी न्यूनतम एज क्या होनी चाहिए, इसके ऊपर एक बहस जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब मुस्लिम महिलाओं की बात क्यों आ रही है, इनको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। खैर चलिए स्टार्ट करते हैं। गिरफ्तारी से संबंधित जो कानून है उसको हम देख लेते हैं। देखिए, 14 साल से भी कम उम्र की जो भी लड़की है, अगर उससे कोई पुरुष शादी करता है तो उसके खिलाफ एक एक्ट के तहत गिरफ्तार किया जाता है। उस एक्ट का नाम है पॉक्सो, मतलब कि protection of child from sexual offence act. इसके तहत जो गिरफ्तारी की जा सकती है ये 14 साल से कम उम्र की बच्चियों के लिए। अब 14 साल से ज़्यादा हो जाए तो देखिए, 14 साल से लेकर 18 साल के बीच में अगर लड़की की शादी अगर किसी से कर दी जाती है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी बाल विवाह निषेध अधिनियम यानी prohibition of child marriage act 2016 6 के तहत जो ये मामला दर्ज किया जाएगा। तो आपके सामने दो एक्ट हो गए हमारे सामने, कौन, कौन सा हो गया, एक पॉक्सो हो गया, एक पीसीएमए हो गया। तो जो पॉक्सो है वो 14 साल से कम उम्र की बच्चियों के लिए है और पीसीएमए जो है वो 14 साल और 18 साल के बीच की बच्चियों के लिए यहाँ पर कानून बनाया गया है। अब एक एक करके इनको डिस्कस कर लेते हैं कि हर एक जो एक्ट है उसके अंदर क्या-क्या प्रावधान दिए गए हैं, क्या-क्या सजा है, क्या-क्या फाइन है।
तो पोक्सो जो है वो क्या कहते हैं, देखिए पोक्सो अधिनियम 2012 एक नाबालिग और एक वयस्क के बीच यौन संबंध को अपराध की श्रेणी में रखता है। यानी कि अगर आपने 14 साल की बच्ची के साथ अगर कोई भी यौन संबंध बनाया वो क्रिमिनलाइज में रखा जाएगा। अब उसमें यह नहीं है कि वो बच्ची ये बोले कि भैया मेरी सहमति थी, उसमें वो उस नाबालिग की कोई भी सहमति वैध नहीं होगी। पोक्सो के तहत यौन उत्पीड़न एक गैर जमानती, बोले तो एक कोग्निशिएबल ऑफेंस है, non bailable cognizable offence. Cognizable offence का मतलब होता है अगर पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तार करना चाहेगी तो वो गिरफ्तार कर सकती है। इसलिए 14 साल से भी कम उम्र की आयु की नाबालिग लड़कियों से जुड़े मामले के विवाह यौन उत्पीड़न की संभावना का अनुमान लगाया जा रहा है, जो ये अभी क्रैकडाउन किया गया है असम के अंदर। वे यौन उत्पीड़न जो पेनिटेटिव नहीं है, न्यूनतम 3 साल की सजा हो सकती है और जुर्माने के साथ साथ इसको 5 साल तक भी बढ़ाया जा सकता है। इसी पोक्सो का सेक्शन 19 कहता है कि अनिवार्य रिपोर्टिंग दायित्व, मैंडेटरी रिपोर्टिंग ऑब्लिगेशन। इसका मतलब ये हुआ कि भाई कोई भी व्यक्ति जिसे किसी बच्चे के खिलाफ किए जा रहे ऐसे यौन अपराध के संबंध में संदेह या जानकारी है, भाई उसे पता है कि यहाँ पर बाल विवाह हो रहा है, यहाँ तो ऑलरेडी ये मौजूद थे, तो पुलिस या विशेष किशोर पुलिस इकाई को वो अनिवार्य रूप से रिपोर्ट करेगा और करनी जरूरी है। ये खुद बोला गया है पोक्सो के अंदर, सेक्शन 19 में यह बात बोली गई। और अगर नहीं करेगा तो ऐसा में भैया जो अरेस्ट उसको किया जा सकता है, उसके ऊपर जुर्माना या दोनों ही, या मतलब कि उसको सजा हो सकती है, दोनों ही चीज़ें उसके ऊपर की जा सकती हैं। जो अभी किया गया है, 2000 लोगों को यहाँ पर गिरफ्तार किया गया क्योंकि इनको पता था और बावजूद उसके पता होने के बावजूद उन्होंने इस चीज़ की शिकायत नहीं की, इसलिए उनको गिरफ्तार कर लिया गया। ये हो गया पोक्सो। एक आता हमारे सामने PCMA 2006। देखिए कानून के अनुसार जो है बाल विवाह अवैध है, लेकिन शून्य नहीं है। शून्य मतलब इसको अनवॉइड नहीं कर सकते, मतलब यहाँ पर अगर कोई बाल विवाह नाबालिग के विवेक पर शून्य हो सकते हैं यदि वह विवाह के अमान्य घोषित करने के लिए न्यायालय में याचिका दायर करता है या करती है। वो कहता है कि भैया मैं इस विवाह को नहीं मानना चाहता या चाहती, तो वो न्यायालय में जाके इसकी वह कह सकते हैं और वहां पर उस चीज़ को रद्द कर दिया जाएगा। अधिनियम लड़कियों के लिए न्यूनतम विवाह योग्य आयु जो है वो 18 वर्ष और पुरुषों के लिए जो वो 21 वर्ष निर्धारित करते हैं। अधिनियम में बाल विवाह के लिए कठोर कारावास की सजा है जिसकी अवधि 2 साल और 1 लाख रुपया या फिर दोनों ही हो सकते हैं। यह सजा ऐसे सभी व्यक्तियों के लिए है जो बाल विवाह को करता है, संचालित करवाता है, निर्देशित करता है या फिर उकसाता है, उन सब के ऊपर ये सब चीज़ें लागू होती हैं। तो ये हो गया आपके सामने दो एक्ट, एक पोक्सो और एक PCMA। इनको आपको ध्यान रखना है। पोक्सो जो है वो 14 साल से कम के लिए है और PCMA जो है वो 14 साल से लेकर 18 साल तक के इनके लिए आती है। अब मुसलमानों में जो शादी की उम्र पे बहस जो छिड़ी हुई है उसके ऊपर अगर हम डिस्कस करें, देखिए मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत जो है वो युवा परिपक्वता अवस्था प्राप्त करने वाली दुल्हन के विवाह पर विचार किया जाता है। मतलब कि पोबेट्री एक माना जाता है कि अगर कोई लड़की पोबेट्री एक उस तक पहुंच जाती है तो वहां पर उसकी शादी करवा दी जाए।
पुबिट्री का मतलब ये होता है कि भाई यहाँ पर जो एक उम्र मानी गई वो 15 साल, मतलब सिंपल भाषा में मुस्लिम लोगों के अकॉर्डिंग अगर कोई महिला जो है 15 साल तक अगर पहुंच जाती है तो उसका, उसकी शादी करवा दी जानी चाहिए। अब मुस्लिम पर्सनल लॉ या फिर जो विशिष्ट कानूनों के बीच में यही जो अंतर है वो सबसे ज़्यादा एक तरीके, तरीके से दोनों टकराव में आ रहे हैं और ऐसे विवाह को वैधता पर संदेह पैदा करते हैं। अब केवल मुस्लिम में ही ऐसा होता है क्या, और बाकी धर्मों के अंदर क्या-क्या कानून है, ये आपको ध्यान रखना है। एक हिंदुओं के लिए चलता है हिंदू उत्तरदायी अधिनियम 1956, जो हिंदुओं के साथ साथ बौद्ध, जैन, सिखों, इन सब के बीच में संपत्ति के विरासत के दिशा निर्देश जो हैं वो यहाँ पर जारी किए गए हैं। एक पारसी विवाह और तलाक अधिनियम भी आता है जिसमें 1936 है, पारसियों द्वारा उनकी धार्मिक परंपराओं के अकॉर्डिंग जो है वो पालन किए जाने वाले नियमों को निर्धारित करता है। फिर इसके अलावा हिंदू विवाह अधिनियम 1955 आता है जिसमें हिंदुओं के बीच विवाह से संबंधित कानून को एक तरीके से कोडिफाई किया गया है। ये हो गया हमारे सामने। फिर केंद्र सरकार का जो पक्ष है उसको हम जान लेते हैं। देखिए, भारत की स्वतंत्रता के समय जो न्यूनतम योग्य आयु जो थी लड़कियों के लिए विवाह की वो 15 साल थी, बाद में और जो 18 साल लड़कों के लिए थी। बाद में 1978 के अंदर इसको बढ़ाकर सरकार ने लड़कियों के लिए 18 कर दी और लड़कों के लिए 21 कर दी। यहाँ पर 2018 के अंदर लॉ कमीशन ने कहा था कि मिनिमम एज जो है पुरुष और महिलाओं की दोनों एक समान रखी जानी चाहिए, यानी 18 साल रखी जानी चाहिए। 2020 में कमेटी बनती है जया जेटली कमेटी, जिसमें जिसकी स्थापना महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा की गई थी, जिसने प्रजनन और स्वास्थ्य, शिक्षा, इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अपनी सिफारिश दी थी। और यहाँ पर कहा था 2021 में केंद्र सरकार ने भी सभी धर्मों की महिलाओं के लिए विवाह की जो न्यूनतम आयु 18 से लेकर 21 साल तक की बढ़ाने की पेशकश की है। अब इसके लिए एक बाल विवाह रोकथाम संशोधन विधेयक 2021 पेश करने की मांग की थी। अब ये अगर ये चीज़ आ जाती है तो आने के बाद जो भी पर्सनल लॉ हैं उन सबको एक तरीके से साइड कर दिया जाएगा और यहाँ पर उन सब के ऊपर ये चीज़ लागू हो जाएगी, कोई भी महिला जो 21 साल से पहले या फिर जो पुरुष है उसके लिए भी 21 साल ही रखी जाएगी वहाँ पर, तो अगर इससे नीचे कर दिया जाएगा तो वही कानून उनके ऊपर लागू हो जाएंगे। खैर, अब नोट यानी कि देखिए भारतीय कानून या फिर कहीं की संवैधानिक प्रावधानों के साथ साथ आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय कानून भी और परंपराएं देशों को विवाह के लिए न्यूनतम कानून उम्र निर्धारित करने के आदेश देती है। देखिए साथ ही साथ भारतीय कानून तो कहता ही है, संविधान भी कहता है, लेकिन आप और आप इंटरनेशनल आधुनिक कानून भी देखते हैं और दूसरे देशों की परंपराएं देखते हैं तो वहाँ पर ये आती है बात कि जो एक विवाह की जो न्यूनतम एज है वो फिक्स कर देनी चाहिए। अब भारत में अगर आप देखें तो बड़े हिस्से में धार्मिक मान्यता प्राप्त है जहाँ पर बाल विवाह एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा पर्याप्त है।
कुछ सम्मेलन हुए हैं जिनको आपको याद रखने हैं, जैसे द यूनाइटेड नेशन का हुआ था convention on consent to marriage 1962, ये आपसे पूछ लिया जाता है। फिर पूछा जा सकता है एक minimum age for marriage and registration for of marriage 1962 के अंदर ये हुआ। फिर एक 1979 के अंदर आपको ध्यान रखना है द यूएन कन्वेंशन on elimination of all form of discrimination against women 1979, एक बीजिंग घोषणा हुई थी 1995 के अंदर। तो ये था आपके सामने जो मिनिमम एज क्राइटेरिया क्या है महिलाओं के लिए और क्या करने की कोशिश की जा रही है। अगर कोई पुरुष बाल विवाह के अंदर, कोई पुरुष क्या, कोई व्यक्ति अगर बाल विवाह के अंदर मौजूद है तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है, और अगर कोई व्यक्ति बाल विवाह करता हुआ खुद पाया जाता है तो उसके खिलाफ क्या क्या कार्रवाई हो सकती है। ये तमाम बातें मैंने आप लोगों को इस वीडियो के अंदर अच्छे से समझाई हैं। समझ में आया तो बेशक आप मुझे कैसे बता सकते हैं लाइक करके। कोई भी डाउट है आपका तो वो डिस्क्रिप्शन, टेलीग्राम, टेलीग्राम क्या आपके सामने कमेंट सेक्शन है तो वहाँ पर आप कमेंट में बता सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। पसंद आए हैं तो बेशक वीडियो को शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.